ये वायरस किस प्रकार से आ, संक्रमित करता है, डिजीज कॉज करता है? वायरस कई प्रकार के होते हैं, डी एन ए और आर एन ए टाइप के वायरसेस होते हैं। ज्यादातर जो कोरोना वायरसेस होते हैं ये जानवरों में पाए जाते हैं और क्लासिकली इंफेक्शन इनकी चमगादड़ और पिग, सुअर, कैमल, इन तरीके के जानवरों में ये पाए जाते हैं। ज्यादातर ये कोरोना वायरसेस फ्लू या जुकाम टाइप की इंफेक्शन करते हैं, पर कभी-कभी ये वायरस अपने आप से म्यूटेट होके, माने ये अपना स्वरूप और अपनी अटैक कैपेबिलिटी को बदलकर इंसानों को भी इंफेक्ट करते हैं। तो ये जो नॉर्मल आपका फ्लू वायरस है, जो इन्फ्लुएंजा वायरस है, जिस प्रकार का जुकाम का वायरस है, वो एक सिंपल वायरस इंफेक्शन है। पर जब कोई एनिमल बॉर्न वायरस समय के साथ अपने आप को म्यूटेट करके इंसानों को ग्रसित करने की कैपेसिटी कर लेता है, तो वो ज्यादा पावरफुल हो जाता है और वो कुछ ऐसी ऐसी चीजें अपने साथ लेकर आता है जो कि पहले वायरसेस जो इंसानों को अफेक्ट करते हैं वो उनसे उसके चिन्ह भिन्न होते हैं। तो जो वायरस है आपको संक्रमित कर सकता है, ये coronavirus, कोविड वायरस जिसको हम बोलते हैं, ये आपको संक्रमित करता है आपके नाक के द्वारा, आंख के द्वारा और मुंह के द्वारा। हमारे पास कई पेशेंट्स हमने सुने हैं और लिटरेचर में भी पढ़ा है कि ओ पी डी में या डॉक्टर को दिखाने आंख के डॉक्टर के पास जा रहे हैं जिनको कोरोना से ग्रसित है और उनकी आंखों में कंजंक्टिवाइटिस या आंख में लाली आना, आंख में पानी आना या रड़क आना से स्टार्ट है। दो उसकी आई की प्रेजेंटेशन कम देखी गई है, पर यह भी एक उसका अंग है प्रेजेंटेशन का। ज्यादातर ये पेशेंट इन्फेक्ट होते हैं फोमाइट्स से। फोमाइट्स जैसे कि मैंने समझाया, फोमाइट होता है जब आप किसी चीज को छूते हैं उस पे वायरस ये पड़ा हुआ होता है और उसको छूने से आपके शरीर में अंत करता है। कैसे? कई रिसर्च ने बताया कि एक नॉर्मल व्यक्ति दिन में दो से चार हजार के बीच में अपने चेहरे को, आंख को या नाक को छूता है। तो अगर आपके हाथ में कहीं वायरस लगा हुआ है और वो इस जरिए आपके शरीर में एंट्री पाता है, आपने अपनी आंख को मल लिया, आपने अपने नाक को छेड़ा या आपने अपने होठों को पोंछा, इस जरिए ये आपके शरीर में एंट्री कर लेता है। तो इसलिए लोगों को ये जानकारी बहुत जरूरी है कि बहुत सारे व्यक्ति हम देख रहे हैं सड़कों पे मास्क लगाकर घूम रहे हैं और सोच रहे हैं, निश्चिंत हो गए हैं कि उनको अब ये बीमारी ग्रसित नहीं करेगी। ये गलत है। एरोसॉल ट्रांसमिशन और फोमाइट ट्रांसमिशन दो प्रकार के संक्रमण करने के तरीके हैं। एरोसॉल ट्रांसमिशन ये है कि आपके पास कोई व्यक्ति बैठा है, उसने जोर से खांसा या छींका, उसके मुंह का जो सलाइवा है वो हवा में आया सिंस ये वायरस बहुत छोटा होता है और जैसे मैंने बताया कि एक बॉल पॉइंट की जो डॉट बनती है उसके अंदर अंदाजन पचास करोड़ वायरस हो सकते हैं। तो जब छींकने से ये थूक या मुंह का सलाइवा हवा में आता है तो ये सस्पेंडेड एरोसॉल के तरीके में हवा में रहता है। अगर आप उस व्यक्ति के आसपास हैं और आपने वो हवा का सांस लिया या गहरा सांस लिया या आपके बगल में किसी ने खांसा या छींक मारी, तो ये आपके शरीर में ग्रसित हो जाता है। ये होती है एरोसॉल ट्रांसमिशन। बहुत सारी स्टडीज कहती हैं कि ये वायरस कुछ घंटे तक उस हवा में रह सकता है, बट एरोसॉल ट्रांसमिशन का एक थोड़ा सा एडवांटेज ये रहता है कि ये थोड़ा आसपास के लोगों को अफेक्ट करती है और थोड़े समय में डाइल्यूशन हो जाती है हवा के अंदर। जब ज्यादा हवा चलती है या आसपास हवा चलती है तो डाइल्यूट हो जाता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट होती है फोमाइट ट्रांसमिशन। फोमाइट ट्रांसमिशन वो है जब आपने किसी सरफेस या किसी वस्तु को ग्रसित कर दिया, डोर नॉब आपने खोला, आपके हाथ में वायरस लगा था, आपने डोर का हैंडल खोला, आपने बाथरूम का फ्लश चलाया, आपने बिजली का स्विच दबाया, आपने अपना क्रेडिट कार्ड किसी को दिया, आपने किसी दुकानदार से कुछ नोट लिए, वो दुकानदार इस बीमारी से ग्रसित था और वो नोट अपने अपने हाथ में लिए, उसके बाद अपने हाथों को हैंड वॉश नहीं किया और घर आकर अपना अपना चेहरा या अपने किसी बच्चे के चेहरे को छेड़ा, तो ये बहुत संभावना है कि ये फोमाइट ट्रांसमिशन आपको या आपके परिवार को ग्रसित कर सकती है। तो इससे हमारा यह ध्यान आता है कि सिर्फ मास्क पहन लेने से ही आप बीमारी से छुटकारा नहीं पा सकते, संक्रमण से छुटकारा नहीं पा सकते। हैंड वॉश या हैंड हाइजीन इसमें बहुत ज्यादा जरूरी है, बहुत ज्यादा अहमियत है। अपने हाथ को बार बार धोना, जब आप बाहर से आते हैं किसी अच्छे साबुन से पूरे हाथ को, बहुत टीवी पे एडवर्टाइजमेंट्स हैं, इंटरनेट पे वीडियोस अवेलेबल हैं कि आपको हाथ कैसे धोने चाहिए। अब मेरा यह मानना है कि जो आज हालात चल रहे हैं, हर आधे से पौने घंटे में आपको अपना हाथ धोना चाहिए और अगर आप बाहर से होके आते हैं तो अपने अपने आप हाथों को धोना लाजमी है, अनिवार्य है। इससे पहले कि आप घर में आकर कोई भी चीज को छुएं, आप अपने हाथ धोएं। अगर आप बाहर से सब्जी लेकर आए हैं और सब्जी का थैला है या दूध के पैकेट हैं या ब्रेड का पैकेट है, आप उसको अच्छे से किसी साफ साबुन वाले कपड़े से पोंछें। अगर दूध की थैली है तो उसको आप अच्छे से डिटर्जेंट से नल के नीचे धोएं, उसके बाद अपने हाथ धोएं। आपके घर में जो आपके मददगार हैं, जो सहकार हैं, जो आपके सहायता करते हैं, आपके सर्वेंट्स हैं, आपके ड्राइवर्स हैं, इस समय में उनका जितना आप उनको आराम दें अपने घर पे, तो उससे दो चीज होंगी। जब वो आपके घर तक आते हैं उनका संक्रमित होने का चांस कम हो जाता है, और अगर वो बाहर से आते हैं कहीं गलती से वो संक्रमण आपके साथ घर में लेके आते हैं तो उसका भी चांस आपका कम हो जाता है। तो हमको इस कुछ समय के लिए, ये जो कठिन समय आया है, इसके लिए हमको अपना एहतियात रखना है।
कम से कम बाहर के लोग घर में आए, सब लोग घर के अंदर रहें। कोई संक्रमित व्यक्ति अगर आपके आसपास है, आपको लगता है उसको जुकाम टाइप की सिंपल चीज भी है, तो उससे आइसोलेशन करें, उसको दूर रखें, उसका तापमान रेगुलर माप करें। अगर आपको लगता है कि उसके सिम्टम्स बढ़ रहे हैं, तबीयत ज्यादा खराब हो रही है उसको, तो उस समय उसको डॉक्टर की सलाह या अस्पताल ले।